Hello my dear friends, welcome to my channel. आज मैं आपको सुनाऊंगी विक्रम और बेताल की कहानी। शीर्षक है Paap Kisko Laga. काशी में प्रताप मुकुट नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके वज्र मुकुट नाम का एक बेटा था। एक दिन राजकुमार दीवान के लड़के को साथ लेकर शिकार खेलने जंगल गया। घूमते घूमते उन्हें एक तालाब मिला और तालाब के पानी में हाथ मुंह धोकर ऊपर महादेव के मंदिर में गए। घोड़ों को उन्होंने मंदिर के बाहर बांध दिया। वो मंदिर में दर्शन करके बाहर आए तो देखा कि तालाब के किनारे कोई राजकुमारी अपनी सहेलियों के साथ स्नान करने आई है। दीवान का लड़का तो वहीं बैठ गया, पर राजकुमार से ना रहा गया, वह आगे बढ़ गया। राजकुमार ने उसकी ओर देखा तो मोहित हो गया। राजकुमारी भी उसकी तरफ देखती रही। फिर उसने क्या किया कि अपने जूड़े से कमल का फूल निकाला, कान से लगाया, दांत से कुतरा, पैर के नीचे दबाया और छाती से लगा लिया और अपने सखियों के साथ चली गई। उसके जाने पर राजकुमार निराश हो गया। अपने मित्र के पास आया और सब हाल सुना दिया। मैं इस राजकुमारी के बिना नहीं रह सकता। मुझे ना तो उसका नाम मालूम है ना ठिकाना, वह कैसे मिलेगी? दीवान के लड़के ने कहा, राजकुमार आप इतना घबराए नहीं, वह सब कुछ बता गई है। राजकुमार ने पूछा, कैसे? वह बोला, कमल का फूल सिर से उतारकर कानों से लगाया तो बताया कि मैं कर्नाटक की रहने वाली हूँ। दांत से कुतरा, इसका मतलब है मैं राजा दंटावत की बेटी हूँ। पाँव से दबाने का अर्थ है मेरा नाम पद्मावती है। छाती से लगाकर उसने बताया कि तुम मेरे दिल में बस गए हो। यह सुनकर राजकुमार खुशी से फूल उठा, बोला, अब मुझे कर्नाटक देश ले चलो। दोनों मित्र वहां से चले गए। घूमते घूमते सैर करते दोनों कई दिन बाद वहां पहुंचे। राजा के महल के पास गए तो वहां एक बुढ़िया अपने द्वार पर बैठी चरखा काटती मिली। उसके पास जाकर दोनों घोड़े से उतर पड़े और बोले, माई हम सौदागर हैं, हमारा सामान पीछे आ रहा है, हमें रहने के लिए थोड़ी सी जगह दे दो। उनकी शक्ल सूरत देखकर, बात सुनकर बुढ़िया के मन में ममता उमड़ आई। बोली, बेटा तुम्हारा घर है, जब तक जी में आए रह लो। दोनों वहीं ठहर गए। दीवान के बेटे ने पूछा, माई तुम क्या करती हो? तुम्हारे घर में कौन-कौन है? तुम्हारी गुजर कैसे होती है?
बुढ़िया ने जवाब दिया, मेरा एक बेटा है जो राजा की चाकरी में है। मैं राजा की बेटी पद्मावती की दाई थी। बूढ़ी हो जाने पर अब घर में रहती हूँ। राजा खाने पीने को देता है। दिन में एक बार राजकुमारी को देखने महल जाती हूँ। राजकुमार ने बुढ़िया को कुछ धन दिया और कहा, माई, कल तुम जब राजकुमारी के पास जाना तो कह देना कि जेठ सुदी पंचमी को तुम्हें तालाब पर जो राजकुमार मिला था वह आया है। अगले दिन वह बुढ़िया राजमहल गई, अपने राजकुमार का संदेशा उसे दे दिया। सुनते ही राजकुमारी को गुस्सा आया। हाथों में चंदन लगाकर उसके गाल में तमाचा मारा और कहा, मेरे घर से निकल जा। बुढ़िया ने आकर सब हाल राजकुमार को कह दिया। राजकुमार हक्का बक्का रह गया। तब उसके मित्र ने कहा, राजकुमार, आप घबराए नहीं, उसकी बातों को समझे। उन्होंने दस उंगलियाँ चंदन में डुबोकर गाल पर मारी। इसका मतलब है अभी दस रोज चांदनी के हैं, उसके बाद अंधेरी रात में मिलूँगी। दस दिन बाद बुढ़िया ने फिर राजकुमारी को खबर दी। तब उसने केसर में तीन उंगलियाँ डुबोकर उसके मुँह पर मारी और कहा, भाग जा यहाँ से। बुढ़िया ने आकर सारी बात सुना दी। राजकुमार शोक से व्याकुल हो गया। दीवान के लड़के ने समझाया, इसमें हैरान होने की क्या बात है? उसने कहा है, मुझे मासिक धर्म हो रखा है, तीन दिन और ठहरो। तीन दिन बीतने के बाद बुढ़िया फिर पहुँची। उसे फटकार कर पश्चिम के खिड़की से बाहर निकाल दिया। उसने आकर राजकुमार को बता दिया। सुनकर दीवान का लड़का बोला, मित्र, उसने तुम्हें आज रात को खिड़की की राह बुलाया है। मारे खुशी के राजकुमार उछल पड़ा। समय आने पर उसने बुढ़िया की पोशाक पहनी, इत्र लगाया, हथियार बांधे। दोपहर रात के बीत जाने पर महल में पहुँचा और खिड़की में से होकर अंदर पहुँच गया। राजकुमारी वहाँ तैयार खड़ी थी, उसे भीतर ले गई। अंदर का हाल देखकर राजकुमार की आँखें खुल गई। एक से एक बढ़कर चीजें थीं। रात भर राजकुमार राजकुमारी के साथ रहा। जैसे ही दिन निकलने को आया, राजकुमारी ने राजकुमार को छुपा दिया और रात होने पर फिर बाहर निकाल दिया। इस तरह कई दिन बीत गए। अचानक एक दिन राजकुमार को अपने मित्र की याद आई। उसे चिंता हुई कि पता नहीं उसका क्या हुआ होगा। उदास देखकर राजकुमारी ने कारण पूछा तो उसने बता दिया। बोला, वह मेरा प्यारा दोस्त है, बड़ा चतुर है। उसकी होशियारी से ही तुम मुझे मिल पाई हो। राजकुमारी ने कहा, मैं उसके लिए बढ़िया बढ़िया भोजन बनवाती हूँ, तुम उसे खिलाकर तसल्ली देकर लौट आना। खाना साथ लेकर राजकुमार अपने मित्र के पास पहुँचा। वो महीने भर से नहीं मिले थे। राजकुमार ने मिलने पर सारा हाल सुनाकर राजकुमारी को मैंने अपनी चतुराई की सारी बातें बता दी हैं, तभी तो उसने यह भोजन बनाकर भेजा है। दीवान का लड़का सोच में पड़ गया। उसने कहा, यह तुमने अच्छा नहीं किया। राजकुमारी समझ गई कि जब तक मैं हूँ वह तुम्हें वश में नहीं रख सकती, इसीलिए उसने खाने में जहर मिलाकर भेजा है। यह कहकर दीवान के लड़के ने थाली से एक लड्डू उठाकर कुत्ते के आगे डाल दिया। खाते ही कुत्ता मर गया। राजकुमार को बहुत बुरा लगा। उसने कहा, ऐसी स्त्री से भगवान बचाए, मैं अब उसके पास नहीं जाऊंगा। दीवान का लड़का बोला, नहीं, अब ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे हम उसे घर ले चलें। आज रात को तुम वहां जाओ। राजकुमारी जब सो जाए उसकी बाईं जांघ पर त्रिशूल का निशान बना देना और उसके गहने लेकर चले आना। राजकुमार ने ऐसा ही किया। उसके आने पर दीवान का बेटा उसे साथ ले योगी का भेष बना मरघट में जा बैठा और राजकुमार से कहा, तुम ये गहने बाजार में बेच आओ, कोई पकड़े तो कहना मेरे गुरु के पास चलो और यहाँ ले आना। राजकुमार गहने लेकर शहर गया और महल के पास एक सुनार को दिखाया। देखते ही सुनार ने उन्हें पहचान लिया और कोतवाल के पास ले गया। कोतवाल ने पूछा तो उसे कह दिया, ये मेरे गुरु ने दिए हैं। गुरु को भी पकड़वा लिया गया। अब राजा के सामने पहुंचे। राजा ने कहा, योगी महाराज, ये गहने आपको कहाँ से मिले? योगी बने दीवान के बेटे ने कहा, महाराज, मैं मसान में काली चौदस को डाकिनी मंत्र सिद्ध कर रहा था कि डाकिनी आई। मैंने उसके गहने उतार लिए और उसकी बाईं जांघ पर त्रिशूल का निशान बना दिया। इतना सुनकर राजा महल में गया। उसने अपने रानी से कहा, पद्मावती की बाईं जांघ को देखो, त्रिशूल का निशान तो नहीं है? रानी ने देखा तो सही में निशान था। राजा को बहुत दुख हुआ। बाहर आकर वह योगी को एक ओर ले गया। बोला, महाराज, धर्मशास्त्र में खोटी स्त्रियों के लिए क्या दंड है? योगी ने जवाब दिया, राजन, ब्राह्मण, गऊ, स्त्री, लड़का और अपने आश्रय में रहने वाला कोई खोटा काम हो जाए तो उसे देश निकाला दे देना चाहिए। यह सुनकर राजा ने पद्मावती को डोली में बिठाकर जंगल में छुड़वा दिया। राजकुमार और दीवान का बेटा तो ताक में बैठे ही थे। राजकुमारी को अकेले पाकर साथ में अपने नगर में ले आए और आनंद के साथ रहने लगे। इतनी बात सुनाकर बेताल बोला, राजन, यह बताओ Paap Kisko Laga? विक्रम ने कहा, पाप तो राजा को लगा। दीवान के बेटे ने अपने स्वामी का काम किया, कोतवाल ने राजा का कहना माना और राजकुमार ने अपना मनोरथ सिद्ध किया। राजा ने पाप किया जो बिना विचारे उसे देश निकाला दे दिया।
राजा का इतना कहना था कि बेताल फिर पेड़ पर जाकर लटक गया। राजा वापस गया और बेताल को लेकर चल दिया। बेताल बोला, विक्रम, तुम बड़े हठी मालूम होते हो, लेकिन कोई बात नहीं, देखता हूँ कितने हठी और कितने धैर्यवान हो। अगर आपको मेरी ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for listening.